हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel technical Shadab sir में। जी हाँ, और आज हम इस वीडियो में ओनली टेक से रिलेटेड बात करेंगे, वो मैकेनिकल से हो या इलेक्ट्रिकल से हो या किसी अदर फील्ड से हो, ठीक है, ओनली टेक के बारे में बात करेंगे। तो आज हमारा टॉपिक क्या होगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, हर बंदे के, हर इंडस्ट्री में, हर टेक्निकल बंदे के यूज होना ही होना है। तो टॉपिक क्या है हमारा, bearings. जी हाँ, तो जो मैं आज इस टॉपिक पे, बेयरिंग टॉपिक पे आज मैं आपको जो बातें बताने वाला हूं, बहुत ही इंटरेस्टिंग बातें हैं, बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट है, ध्यान से समझिएगा। ऑफ bearings, देखो मेनली बातें हो जाती है कि बेयरिंग कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है, बेयरिंग कितने प्रकार के होते हैं। तो बेयरिंग में बताऊंगा आपसे सिर्फ दो ही प्रकार के होते हैं, कौन से, यहां पे ध्यान देंगे, यहां पे लिखेंगे sliding bearing, ठीक है, ये लिखेंगे हम Rolling bearing. ध्यान देंगे, जो चीजें मैं आज आपको बताऊंगा वो आपको इजीली तो नहीं मिलेगी, ठीक है, इजीली वो नहीं मिलेगी। और हाँ, ये बेयरिंग का टॉपिक जो भी टेक्निकल से रिलेटेड हो, कोई भी टेक्निकल फील्ड हो, ठीक है, कोई भी इंडस्ट्री हो, किस तरह का भी इंटरव्यू हो, हर जगह यूजफुल होने वाला है, हर जगह बेनिफिट होने वाला है। तो ध्यान रखेंगे, बेयरिंग मैंने क्या बताया कि दो ही प्रकार के होते हैं, एक स्लाइडिंग और एक रोलिंग। स्लाइडिंग को हम Plain bearing भी कह देते हैं, ध्यान देंगे, Plain bearing, ठीक है। अब दोनों में डिफरेंस क्या है, देखो इसमें जो sliding bearing होगा यानी कि Plain bearing होगा, आपने देखा होगा कि बिना गोल क्या, जिसमें बॉल्स नहीं होती, कोई रोलर नहीं होता, कोई बॉल्स नहीं होती, सीधी भाषा में मैं कह दूं कि कोई गोली नहीं होती, ठीक है, कोई गोली नहीं होती, वो होता है हमारा sliding bearing, Plain bearing, जिसको बुश बेयरिंग भी बोल देते हैं, ठीक है, जिसको हम बुश बेयरिंग भी बोल देते हैं। अब आते हैं Rolling bearing. Rolling bearing क्या होते हैं, जिसके अंदर जिसके अंदर बॉल्स होंगी या रोलर्स होंगे, कोई भी गोली होंगी, वो Rolling bearing होंगे, ठीक है। अब Rolling bearing ke prakar आते हैं, इसको तो यही छोड़ देंगे, अब Rolling bearing ke prakar ले लेते हैं। देखो यहां पे ध्यान देंगे जो मैं बताने वाला हूं। अब ये Rolling bearing भी दो प्रकार के होते हैं, कौन कौन से, एक तो होगा हमारा Ball bearing और दूसरा क्या होगा हमारा Roller bearing. ध्यान देंगे, रोलिंग अलग चीज है, रोलर अलग चीज है, ठीक है। यहां पे चाहो तो मैं हिंदी में भी लिख सकता हूं, यह है हमारा रोलिंग और ये है हमारा रोलर, ठीक है। रोलर, रोलिंग, Rolling bearing के भी दो प्रकार होते हैं, एक Ball bearing और एक Roller bearing. अब ध्यान देंगे दोनों bearing का डिफरेंस क्या है, फर्क क्या है। जो Ball bearing होगा उसकी जो बॉल्स होंगी, ठीक है, उसकी जो बॉल्स होंगी वो एकदम गोल होंगी, बॉल्स होंगी एकदम गोल होंगी तो Ball bearing हो गया, ठीक है। स्क्रीन पे भी दिखा सकता हूं, या देख लीजिएगा, ठीक है। और रोलर जिसकी बॉल नहीं होगी वो रोलर होगा। अब रोलर्स के भी अलग अलग टाइप होंगे और बॉल के भी अलग अलग टाइप्स होंगे, ठीक है। तो सारे टाइप्स आज मैं आपको बता दूंगा। ये इतना जानने के बाद आप bearings के मास्टर हो जाओ, गारंटी के साथ कह सकता हूं bearings के मास्टर हो जाओगे। तो देख, देखो, और वीडियो को अब तक लाइक नहीं किया वो लाइक कर दीजिए, और जो चैनल पे नए बने हुए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए, ठीक है। देखो पहले मैं Ball bearing बताता हूं। Ball bearing, अब Ball bearing भी कई प्रकार के होते हैं, ठीक है। यहां पे देखेंगे, यहां पे आते हैं, तो चलिए यहां पे ध्यान देंगे मैंने क्या लिखा है, Ball bearing और Roller bearing. देखो ये तो सिंपल हो ही गया था, रोलिंग के हमारे दो प्रकार होंगे, बॉल और रोलर। बॉल में क्या होगा, जिसकी बॉल गोल होगी, और जिसकी रोलर में क्या होगा, जिसकी बॉल गोल नहीं होगी। अब पहले Ball bearing का ले लेते हैं। Ball bearing हमारा एक तो होता है single row deep groove ball bearing. जो सिंपल Ball bearing होगा ना, उस वो हमारा Ball bearing होगा। मैं आपको स्क्रीन पे भी दिखा सकता हूं, ये देख लीजिएगा, ठीक है। अब आता है हमारा, यानी कि ये सीरीज जो होती है, देखो मैं सिंपल सा लिख देता हूं, जैसे हमारी आ जाती है ना बासठ जीरो चार या तिरसठ जीरो चार, ये जो सीरीज होती है हमारी, ये हमारा ये वाले bearings होते हैं। और ये जो angular contact ball bearing होंगे, angular contact ball bearing होंगे, मैं आपको बता देता हूं, ये हमारी सीरीज आती है जैसे तिहत्तर जीरो तीन या बहत्तर जीरो दो, या हमारी आती है तैंतीस जीरो चार, इस तरह की जो सीरीज होती है तैंतीस या तिहत्तर या बहत्तर, वो हमारे क्या होता है, angular contact ball bearing. इसमें भी दो प्रकार के होते हैं, ठीक है। एक तो इसमें आती है तिहत्तर या बहत्तर की सीरीज, ठीक है, एक होती है इसमें बत्तीस या तैंतीस की सीरीज। अब जो बहत्तर या तिहत्तर की सीरीज होगी, ध्यान दीजिएगा मेरी बातों पे जो मैं बता रहा हूं, बहत्तर या तिहत्तर की सीरीज होगी वो हमारा angular contact ball bearing होगा, लेकिन सिंगल होगा, ठीक है, single row का होगा। आपने देखा होगा Double row का होता है, एक single row का होता है, यानी कि चौड़ाई में फर्क आ जाएगा उसकी विड्थ में, ठीक है। स्क्रीन पे दिखा देता हूं, यहां देखिएगा, ठीक है। तो क्या होगा, सिंगल, इसके लिए होगा हमारा सिंगल और इसके लिए होगा हमारा डबल, ठीक है, यानी कि बहत्तर तिहत्तर के लिए होगा हमारा single angle contact ball bearing, और इसके लिए होगा हमारा डबल, यानी कि ये चौड़ाई इसकी बढ़ जाती है, ठीक है। अब आता है हमारा self alignment ball bearing. ये Ball bearing आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसमें क्या होता है, इसकी जो बॉल्स होती है इसको सेल्फ अलाइनमेंट कहते हैं, ठीक है। ये खुद से थोड़ा सा अलाइनमेंट कर लेती है। फिटिंग के दौरान अगर थोड़ी मिस्टेकली कुछ हो जाता है तो ये अलाइनमेंट सेल्फ कर लेती है, इसलिए इसको self alignment ball bearings कहा गया है, ठीक है। अगला नंबर आता है Thrust ball bearing. अब देखिए थ्रस्ट में दो तरह के होते हैं, एक रोलर में भी हमारा थ्रस्ट आएगा, आगे चल के रोलर में भी थ्रस्ट आएगा और बॉल में भी थ्रस्ट आता है। तो ध्यान रखेंगे जब थ्रस्ट बेयरिंग बोलते हैं तो ये बताना चाहिए कि वो Ball bearing में लेना है या फिर रोलर में लेना है। अब देखो मैं दोनों का डिफरेंस भी बता देता हूं। Ball bearing में जब भी हमारा थ्रस्ट बेयरिंग होगा वो जब भी यूज होगा बहुत कम लोड होगा, वहां पे कोई लोड नहीं होगा, सिर्फ मूवेबल के लिए होता है, यानी कि सिर्फ घुमाने के लिए होता है, ठीक है। कोई ज्यादा लोड नहीं होता, सिर्फ किसी पार्ट को रोटेट करने के लिए, घुमाने के लिए यूज होता है Thrust ball bearing. और जब रोलर में आएगा ना वो हैवी लोड के लिए होता है। दोनों में वो चीज डिफरेंस बता रहा हूं, आपको कहीं भी नहीं मिलेगी, गारंटी के साथ कह सकता हूं, इसलिए ध्यान दीजिएगा जो मैं बता रहा हूं, ठीक है। तो ये चारों बातें आप देख सकते हैं, तीन हो गया और ये चार नंबर हो गया, ठीक है। ये Ball bearing ke prakar आ गए। अब लेंगे हम Roller bearing ke prakar. तो देखिए जिसने अब तक आप उतार भी सकते हैं इसको, आप नोट कर सकते हैं, ठीक है। तो नोट कर लीजिएगा जिसको नोट करना हो, मैं आगे बताता हूं आपको Roller bearing ke prakar, ठीक है। तो चलिए स्क्रीन पे देखिए, यहां पे मैं अब लूंगा Roller bearing. बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है Roller bearing. अब रोलर के भी हमारे चार प्रकार होते हैं, ठीक है। सबसे पहले आता है cylindrical roller bearing. Cylindrical roller bearing, cylindrical roller bearing कौन से होंगे हमारे, जो सिंपली जिसकी हमारी जो रोलर्स होंगे, ध्यान रखेंगे जिसके हमारे रोलर्स होंगे, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, मैं दिखा सकता हूं, ठीक है, स्क्रीन पे देख लीजिएगा। जिसके हमारे जो रोलर्स होंगे वो हमारे सिलेंडर के आकार के होंगे, ठीक है, सिलेंडर के आकार के होंगे हमारे जो रोलर्स होंगे, तो उसको कहेंगे Cylindrical roller bearing, ठीक है। इनके यूज देखो मैं बाद में बताऊंगा, बहुत ही लॉन्ग वीडियो हो जाएगी, बहुत ही लंबी वीडियो हो जाएगी, ठीक है। तो इनके यूजेस कहां कहां कैसे यूज है वो मैं आपको बाद में बताऊंगा, ठीक है। अब आता है हमारा सेकंड, क्या आता है, spherical bearing. Spherical roller bearing भी कह सकते हैं, स्फेरिकल बेयरिंग भी कह सकते हैं, ठीक है। ये स्फेरिकल बेयरिंग कौन से होंगे, देखो इसके रोलर की मैं आपको पहचान बताता हूं। इसकी जो रोलर्स होंगे ना अंदर के, ठीक है, इसके जो आपके अंदर के रोलर्स होंगे वो क्या होंगे, एक ढोलक के प्रकार होंगे। ढोलक समझते हैं ना आप, यानी कि क्या होगा, जो बीच का पार्ट होगा इसके रोलर्स का, देखो स्क्रीन पे देख सकते हैं, इसके रोलर्स में दिखा सकता हूं आपको।
इसका जो बीच का पार्ट होगा वो उठा हुआ होगा और जो साइडों के पार्ट होंगे ना रोलर्स की, जो उसकी गोलियां होंगी वो थोड़े डाउन होंगे। तो उसी बेरिंग को मैं क्या कहूंगा, स्फेरिकल बेरिंग। बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें बता रहा हूं, ध्यान देंगे मेरी बातों पे। स्फेरिकल बेरिंग कौन से होंगे, जिसकी जो गोलियां हैं, जिसकी जो रोलर्स हैं वो बीच से उठे होंगे और साइडों से थोड़े दबे होंगे, वो हमारा Spherical roller bearing होगा। इसका यूज ना बहुत हैवी लोड के लिए किया जाता है, ठीक है। अब देखते हैं हमारे नीडल बेरिंग। नीडल बेरिंग किसको कहेंगे, जिसकी जो रोलर्स होंगे हमारे, पहचान बता रहा हूं, जिसकी जो रोलर्स होंगे वो हमारे एक केज में, एक केज में आ, मतलब इस केज जो होती है हमारी उसमें बहुत क्वांटिटी के साथ होंगे और बहुत नीडल होंगे। नीडल से आप पहचान सकते हैं कि नीडल बेरिंग बहुत ही बारीक बारीक उसकी जो हमारे रोलर्स होंगे बहुत आ, कम थिकनेस के होंगे, ठीक है, बहुत कम डाई के होंगे, तो उसको कहेंगे नीडल बेरिंग। अब आते हैं हमारे थ्रस्ट बेरिंग। थ्रस्ट बेरिंग देखो मैं सीरीज बता सकता हूँ, जो हमारे उनतीस की सीरीज से बेरिंग होते हैं ना मैक्सिमम, वो हमारे थ्रस्ट बेरिंग होते हैं। ये जब भी हमारे यूज होंगे वो बहुत ही जहां पे वर्टिकल लोड होगा, वर्टिकल यानी कि ऐसी वाई एक्सिस के अकॉर्डिंग, यानी कि तो वहां पे हम थ्रस्ट बेरिंग का यूज करते हैं। मैं आपको स्क्रीन पे भी दिखा सकता हूं। तो ये तो हो गए हमारे Types of bearings. अब इनके कहां कहां कैसे यूज है और बेरिंग नंबर कैसे निकालते हैं, शाफ्ट से नंबर कैसे निकालते हैं, आईडी तो आप मैं आईडी तो आप जनरल सा निकाल लेते होंगे, उसका ओडी भी कैसे निकालते हैं, उसकी थिकनेस की पहचान क्या है, शाफ्ट से बेरिंग कैसे निकाल लेंगे और बेरिंग से शाफ्ट कैसे पता करेंगे, इन सब की जानकारी हम फिर देंगे आपको नेक्स्ट वीडियो।